ये देखिए, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ शेयर करता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर मिली बग का अटैक हुआ था। बहुत से कमेंट्स आते हैं कि मिली बग जो है वो ईज़िली रिमूव नहीं हो पाता। तो ये साइपरमेथ्रिन इतनी स्ट्रॉन्ग रहती है, इस तरह से अगर आप इसके ऊपर स्प्रे करेंगे तो आप नोटिस करेंगे इसके ऊपर की जो वाइट लेयर है वो बिल्कुल ईजिली निकल जाएगी और आप आसानी से इस मिली बग को रिमूव कर पाएंगे। तो ये बहुत इफ़ेक्टिव रहता है इसके ट्रीटमेंट के लिए। तो दोस्तों, आज सितंबर की 21 तारीख है और आने वाला जो मौसम है, देखिए ये गुलाब के लिए बहुत ही फास्ट ग्रोइंग सीज़न है। अक्टूबर के महीने से अक्सर जो गुलाब के पौधे हैं वो ग्रोथ के साथ साथ बहुत अच्छे से जो फ्लावरिंग है वो भी स्टार्ट कर देते हैं। गुलाब के पौधे को अच्छी फ्लावरिंग के लिए थोड़ा सा ठंडा जो टेम्परेचर है वो पसंद रहता है। लेकिन इस समय पर अगर आप नोटिस करेंगे मेरे इन गुलाब के पौधों में ग्रोथ के साथ साथ यहाँ पर आपको नई ग्रोथ तो नज़र आएगी, नई कलियाँ निकलती हुई नज़र आएंगी और लाल लाल पत्तियाँ भी नज़र आएंगी। लेकिन इनके साथ साथ में जो एक प्रॉब्लम निकल कर आई है वो ये, इनके ऊपर बहुत ज़्यादा फंगस का अटैक हुआ है। ये देखिए इस तरह से जो इनकी लीव्स हैं वो येलो होने लगी हैं। दूसरा जो एक प्रॉब्लम आई है वो इस तरह से इनके ऊपर पाउडरी मिल्ड्यू, गुलाब के ऊपर ये बहुत कॉमन सी प्रॉब्लम रहती है। लीव्स के बीच में इस तरह से आपको कुछ वाइटिश नज़र आएगा, तो ये पाउडरी मिल्ड्यू रहता है। ये भी एक किस्म का फंगस रहता है जो गुलाब पर अटैक करता है। तो इसका भी जो प्रॉब्लम है ये भी निकल कर आई है। और तीसरी जो प्रॉब्लम है, इस तरह से कुछ एक जो ब्रांचेज हैं इसकी ड्राई होने लगी हैं, सूखने लगी हैं। और इसके अलावा चौथी जो प्रॉब्लम है, इस तरह से देखिए गुलाब के पौधों में यहाँ पर आपको नज़र आएगा ये मिली बग ने भी अटैक किया है। तो इन सभी का ट्रीटमेंट हमें करना होगा इसके फ्लावरिंग सीज़न से पहले, ताकि ये फ्लावरिंग सीज़न में अच्छे से फ्लावरिंग कर पाए, अच्छे से ग्रोथ पर कर पाए। इसके लिए अभी के लिए इसका जो ट्रीटमेंट है वो करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले जान लेते हैं कि इस चीज़ का इस समय पर रीज़न क्या रहता है, किस कारण से पत्तों में इस तरह से ये प्रॉब्लम इस मानसून के बाद निकल कर आती है। तो जब आपके वहाँ पर एरिया में अच्छे से बारिश हो और काफ़ी देर बाद जो पानी है वो सूख ना पाए पत्तियों के ऊपर से, लगातार बारिश रहे, पौधे को अच्छे से सनलाइट ना मिले, तो इस तरह से जो फंगस है वो लीव्स पर आना लाजमी रहता है। तो इस फंगस का जो ट्रीटमेंट है वो करना पड़ता है। और काफ़ी ज़्यादा पानी मिलने से, क्योंकि गुलाब के पौधे को बहुत ज़्यादा पानी जो है वो पसंद नहीं रहता, बहुत ज़्यादा पानी मिलने से भी कई बार रूट्स में जो फंगस है वो क्रिएट होता है। तो इससे पौधा कई बार स्ट्रेस में आ जाता है, इससे अपनी जो लीव्स हैं वो येलो करने लगता है। और कुछ कुछ केसेस में रूट्स की अच्छी डेवलपमेंट ना होने पर पौधे के ज़्यादा देर तक स्ट्रेस में रहने से कुछ एक इसकी जो ब्रांचेज़ हैं अगर आप उसको कट करेंगे तो वहाँ से वो डाई बैक करने लगती हैं, वो मरने लगती हैं। तो इन ब्रांचेस को सबसे पहले तो रिमूव करना पड़ता है। सबसे पहले आप अपने पौधे में इस तरह से जो भी ड्राई ब्रांचेस हैं, इनको थोड़ा सा नीचे से, जहाँ तक ब्रांच आपको ड्राई दिखती है, उसके नीचे से ग्रीन पार्ट से इस तरह से थोड़ा सा नीचे से आप इस ब्रांच को इस तरह से रिमूव कर दीजिए। तो ये काम इंपॉर्टेंट रहता है, कोई भी ड्राई ब्रांच आपके पौधे पर बचनी नहीं चाहिए। इससे पौधा कई बार वापस डाई बैक होते होते बिल्कुल इसका जो ग्राफ्टेड पोर्शन रहता है, वहाँ तक सूखने लगता है। बहुत से कमेंट्स आते हैं कि गुलाब के पौधे की कटिंग कब करनी है, इसको हमने दोबारा से खाद या फर्टिलाइज़र कब देना है इसकी ग्रोइंग सीज़न के लिए। तो अभी के लिए अगर आपके प्रॉब्लम, आपके पौधे में भी इस तरह से प्रॉब्लम है तो आप इसका सोल्यूशन कीजिए और इसकी कटिंग का जो सही समय रहेगा वो तब रहेगा जब टेम्परेचर 25 डिग्री के आसपास रहने लगेगा। रात का जब टेम्परेचर 25 डिग्री के आसपास रहेगा उस समय पर हम इस पौधे की कटिंग करेंगे। गमले में लगे हुए पौधों की कोई हार्ड प्रूनिंग की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं रहती। अगर आपके पौधे बहुत ज़्यादा ओवरग्रोन है तब आप उनकी हार्ड प्रूनिंग कीजिएगा, अदरवाइज़ इनको सेमी हार्ड प्रूनिंग, थोड़ी बहुत जो कटिंग है वो चल जाती है। दूसरा, इस समय पर इनके बेस को क्लीन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें से जो भी ड्राई लीव्स रहती हैं उन सभी पत्तियों को आप बाहर निकाल लीजिए। इससे फंगस क्रिएट होता है। जैसे जैसे ये पत्तियां डीकम्पोज होंगी ये फंगस को क्रिएट करेंगी और फिर से आपका पौधा फंगस की चपेट में आ जाएगा। तीसरा जो हमें काम करना है वो ये कि इस तरह से जो भी प्लांट में येलो लीव्स हैं इन सभी लीव्स को मैनुअली जो है वो रिमूव कर लेना है और इनको पौधे से बहुत दूर गिरा देना है ताकि दोबारा से इनके ऊपर इस तरह से इसकी लीव्स से फंगस जो है वो ना पहुंच पाए। और चौथा जो काम है, अगर आपके पौधे में इस तरह से मिली बग का कहीं कहीं पर अटैक नज़र आ रहा है तो इसको आप मैनुअली जो है वो रिमूव कर लीजिए, इस तरह से आप मैनुअली हटा लीजिए। इतना सब करने के बाद आपको पौधे में दो और काम करने होंगे। एक तो इसके ऊपर देखिए इस तरह से आपको एक लीटर पानी ले लेना है, उसके अंदर फंगीसाइड को मिक्स करना है। यहाँ पर मैं साफ का फंगीसाइड यूज़ करूँगा, दो ग्राम के आसपास। एक लीटर पानी में आपको इसको डिज़ोल्व कर लेना है। ये सिस्टेमिक फंगीसाइड है, रूट्स के थ्रू भी वर्क करता है। इसके अलावा दूसरा आपको कोई अच्छा इंसेक्टिसाइड का यूज़ करना होगा। यहाँ पर मैं हिटसेल का इस्तेमाल करने जा रहा हूँ। ये बहुत अच्छा एक इंसेक्टिसाइड रहता है, ये भी सिस्टेमिक रहता है और इसके अंदर इस तरह से आपको आ, कह सकता हूँ कि साइपरमेथ्रिन देखने को मिलेगी, साइपरमेथ्रिन और प्रोफोनोज, तो इसकी एक कॉम्बिनेशन रहती है। आप चाहें तो इमिडाक्लोप्रिड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका एक से दो एम एल इसी पानी में मैं डिज़ोल्व कर दूंगा। ये देखिए इस तरह से प्रोफोनोज की कुछ दस से पंद्रह बूंदें इसके अंदर मैं ऐड कर लूँगा। इसको ऐड करने के बाद अच्छे से इस सोल्यूशन को मिक्स कर लेंगे। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको प्लांट की पत्तियों पर और इसकी रूट्स में हर पाँच से सात दिन में स्प्रे करना होगा, जब तक कि आपका पौधा पूरी तरह से हेल्दी दिखाई ना दे। इस तरह से इसकी रूट्स में और प्लांट की लीव्स पर सभी तरह से आपको हर पाँच से सात दिन में स्प्रे करना होगा।
ये जो इंसेक्ट और पेस्ट रहते हैं दोस्तों, ये रात के समय या शाम के समय बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। तो आप कोशिश कीजिए इस चीज़ का जो स्प्रे है वो शाम के समय कीजिए, सुबह के समय ना करके। तो आपको इसका जो रिज़ल्ट है वो और भी अच्छा देखने को मिलेगा। तो बस दोस्तों, ये इस पौधे की देखभाल है जो इस समय पर आप बिल्कुल अक्टूबर से पहले कीजिएगा। अभी इसको कोई भी खाद या फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।